सागु दाने से बनने वाली ये स्वीटिश आपको आपके सुस्राल की मलका बना देगी बनाना बहुत सिंपल है तो चैने बनाने का तरीका देखती हैं और सबसे पहले आपने दो कप पानी लेना है पानी जब थोड़ा सब वाइल हो जाए तो दो चमच सागु दाना इसमें एड़ कर देना है और आपने अच्छे तरीके से चमच को हिलाते जाना है जब ये इस तरह की क्रिस्टल्स बनने लग जाएं इसके तो आपने पानी को निकाल देना है और ये सागु दाने को एक साइट पे आपने रख देना है अब इसको बनाने के लिए जो चीज़ें आपको चाहिए होंगी आपने टू ओलपर्स की क्रीम लेनी है इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है पॉलपर्स की क्रीम, में कप साइ комп बैंड को बनाने आपक नकलता है तो फमया कम अच्छा इसके साइज़ें है अब आपने 2 व्लीक क्रीम निकलता है तो दू कप धन्यश्य क्रीम कि निकलता है दूसरी में 2 कप ठीक है मैं इसमें दो कप एड़ किये हैं दूसरा कप में आपको दिखाना भूल गई हूं नेक्स आपने कंडेंस मिल्क लेना है तो यह थोड़ा मीठा होता है तो आप अपनी टेस्ट के मुताबिक लेंगे थो है टू जो औल पर्स की क्रीम है ना उसमें अध़ा कप जो हैं यह कंडेंस मिल्क का एड़ कर सकते हैं मैंने थोड़ा एड़ ज़ाद किया है क्या मुझे मीठा ज़्यदा पसंद है तो आप अपनी अक्वोर्डिंग क्वांटिटी रख सकते हैं अब मैंने इसमें यह एड कर दी है और उसके बाद आपने इन दोनों को अच्छे तरीके से मिक्स करना है मिक्सिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए ताकि आपकी दोनों क्रीम्स एक दूसे के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए मैंने आपको पहले बताया कि आपके पास अगर फ्रूट्स अवेरबल हैं घर में तो आप इसमें फ्रूट्स भी एड़ कर सकती है अब नेक्स्ट आपने इसमें सागुदाना एड़ करना है जो हमने पहले बना कर रखा था आपने ये तमाम क्वांटिटी आलमोस्ट इसके अंदर एड़ कर देनी है और इसको फिर एक दफाँ अच्छे से मिक्स करना है इसके क्वांटिटी जैसे मैंने आपको बताई है आपने वैसे ही रखनी है तो आपको ये खीर बहुत पसंद आएगी अगर आप न्यूली ब्राइड है तो भी इसको बनाएंगी तो आपको बहुत अच्छे जल्स पिलेंगे इसका पानी निकाल लेना है आपने और जो ये तरीके से मिक्स करने अगर आप न्यूली ब्राइड है शादी होकर आप अपने सुस्राल जाती है तो ये स्वीर डिश बनाकर उनको खिला सकती है तो आपको जो है बहुत जदा आपकी तारिफ होगी और ये इसलिए है आप अपने पर्स में बैग में किसी भी चीज में डा